Welcome to Steno with Paras. Dictation start होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। चीन से सीमा विवाद पर कांग्रेस किस तरह अलग थलग पड़ गई है, इसकी पुष्टि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार के इस बयान से मिलती है, जिसमें उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा के सवाल पर राजनीति नहीं की जानी चाहिए। जाहिर है, राजनीति से उनका आशय सस्ती राजनीति से है, जो कि कांग्रेस कर रही है। शरद पवार ने बिना किसी लाग लपेट कांग्रेस को उन्नीस सौ बासठ की भी याद दिलाई, जब चीन ने भारत के एक बड़े भूभाग पर कब्जा कर लिया था। क्या यह हैरत की बात नहीं कि कांग्रेस ने सत्ता में रहते समय इस भूभाग को हासिल करने की कोई कोशिश करने के बजाय चीन से चंदा लेना जरूरी समझा। हाल के दिनों में यह दूसरी बार है जब शरद पवार ने कांग्रेस और खास तौर पर राहुल गांधी को झिड़का है। इसके पहले सर्वदलीय बैठक में भी उन्होंने उन्हें नसीहत दी थी। हालाँकि खुद कांग्रेस के नेता भी राहुल गांधी के रवैये से सहमत नहीं, लेकिन शायद वह अपनी गलती समझने को तैयार नहीं। वह जिस तरह यह साबित करने पर आमादा है कि चीन ने हमारी जमीन हथिया ली है और प्रधानमंत्री ने उसके समक्ष समर्पण कर दिया है, उससे यह जानना कठिन है कि वह किसके हितों की चिंता करने में लगे हुए हैं। पहरा। पता नहीं क्यों राहुल गांधी यह एहसास भी नहीं कर पा रहे कि उनके बेतुके बोल जनता को गुमराह करने और साथ ही सेना के मनोबल को प्रभावित करने वाले साबित हो सकते हैं। क्या इससे अधिक लज्जा की बात और कोई हो सकती है।
कि जब भारत सरकार चीन को उसकी हद में रहने के लिए चेता रही है, तब राहुल गांधी प्रधानमंत्री की घेराबंदी करने में लगे हैं। गत दिवस भी उन्होंने यही काम कपिल सिब्बल और चिदंबरम को साथ लेकर किया। उनकी ओर से यह भी कहा गया कि मोदी सरकार के पास कोरोना को परास्त करने की योजना नहीं है। क्या राहुल के पास ऐसी कोई योजना है? क्या महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान में कोरोना को परास्त किया जा चुका है? क्या यह एक महज दुर्योग है कि कांग्रेस ने पहले कोरोना महामारी से निपटने के लिए आवश्यक राजनीतिक एकजुटता को भंग किया और अब वह यही काम चीन की ओर से पेश चुनौती का जवाब देने के मामले में भी कर रही है? वह यह देखने के लिए भी तैयार नहीं कि उसके रुख से अन्य विपक्षी दलों के साथ-साथ उसके सहयोगी दल भी सहमत नहीं। यदि कांग्रेस राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रश्न पर एकला चलो की अपनी मनमानी नीति पर चलना चाहती है तो चले, दौड़े, लेकिन कम से कम राष्ट्रीय हितों पर आघात तो न करे। स्टॉप।